कि सब्सक्राइब करें सिंट टेक्निकलचेनल को और प्रेस करें इस बैल आईकोन को ताकि आपको मिल सकें वीडियो के नोटिफिकेशन सब से पर त्दीर के लिए ज्यातं दला की स्टार्टर के लिए हो जो कई पिर्नस्टे मैं व्यर्जात इता है एक आप्पा स्टार्टर के लिए निय। करके किसी पर अचा कर सकते है फे तरो Collins maj में ऐसे स्टार्टर करना देखें यह फे इस स्टार्टर के जरीए में यह तिमीन्स अचा करके देखें कि स्टार्टर से अन आप हो रही है यह नहीं चलिफस प्रैक्टिकल इसकर कनेक्शन देखें किस तरह स्टार बनाएगे सो इस 11 Pin Relay से, हम एक dual starter बनेगे हैं, फैंसे 11 Pin Relay के connection हमने यहां पर बनाए है, तो फैंसे 11 Pin Relay का connection किस तरह किया जाता है, उसके चेक किस तरह किया जाता है उसके वीडियो पहले ही बना चुके है, फैंसे इससे हम जादा नहीं समझते है, समझ लेते हैं, कौन-कौन से Terminal होते ह उसके बार मुसका connection स्टार्ट करते हैं तो friends usually देखे जाए तो यहां निचे 4 terminal दिए गए यहां पर 2 terminal दिए गए है यहां एक terminal और पिछे 4 terminal दिए गए है friends generally 11 pin relay है इसलिए इसे usually 3C or relay भी कहते that means इसे 3 common, 3N or 3NC हो तो that means इसे हम किसी भी तीन चीजों को आसने से control कर सकते friends आप 8 pin relay से भी बना सकते है और 14 pin relay से भी बना सकते है friends इसे just हम देखते है किस तरह starter को बनाया गया है उससे पहले इसके terminal थोड़े समझ लेते friends यहां पर देखा जाए तो 2 number और 10 number जो होती है इसकी coil होती that means इसे relay को operate करने के लिए में 2 और 10 में supply देना होगी इसके लाँ friends एक number यहां पर देखा जाए एक number और तीन number NO है that means एक number से यह supply निकलेगी वहाँ जब relay operate होगा operate होने के बाद तीन number से निकलेगी और 4 number इसके साथ NC है that means एक के supply चार से निकलेगी जब relay off condition बर रहेगा तो friends common NO NC नहीं समझते हैं आसे देख लेते हैं एक के साथ तीन NO और 4 NC है इसका लाँ friends देखा जाए तो 6 के साथ 7 NO एवर 5 NC है इसका लाँ friends देखा जाए तो 11 के साथ 9 NO और 8 NC है और 2 और 10 इसकी coil है जिसमें हमें supply देना होके इसे operate करने के लिए तो friends हम इसका connection किस तरह करेगे यहां हम देख लेते हैं यह तर में टर्मीनल अभी बना लिये है friends तो starter का connection देखने से पहला हम एक सीमेंसी drive है इससे practically run करके बिस starter से देखेगे किस तरह हमारी drive run हो रही है चलिए friends इस drive को तो हम लास्टर में इसका connection भी करेगे उससे पहला हम इस starter का connection देख लेते हैं किस तरह हम इसका connection करते है तो friends यहां पर हमारी पास phase और neutral आ रहे है यह NC push button यह NO push button है तो friends हम neutral तो just 10 number में डायरेक्ट देदेगे relay के अब friends हमें face की controlling करना तो face हमारा यहां पर आएगा और यहां जाएगा हमारा NC push button में stop push button में stop push button से निकलते हो जाएगा NO push button में friends हमें इसमें just a deal बना रहे है जो हम contactor से बना तो उसमें थोड़ा से change होगा जो आप आसनी से एड़ी आपको contactor से आदे तो इसे भी आसनी से बना सकते है friends NO में जो supply आएगी वो NO को जैसे ही हम यहां पर प्रेस करेगे यह supply जाएके हमारे इस relay को operate करेगे यहां पर उसे phase मिल जाएगा तो friends यहां से हमारा relay operate ऑगवर फ्रेंस इसे hold down अभी नहीं मिला है तो hold down करने के लिए हम इन तीन एनों में से किसी भी common और एनों को यूज़ कर सकते है तो friends हमने यहां से जो इसके supply है हमने यहां से 6 नमबर और 7 नमबर यूज़ किया है तो friends 6 नमबर में हमने यहां पर supply looping कर दिये जिससे हम कॉंटेक्टर में करते है और यहां से एनों से ले जाके हमने एक hold down दे रिया है यहां पर तो friends 6 नमबर और 7 नमबर जेक मिन से जैसे हमारा relay operate हुआ इसकी supply 6 नमबर में गई और यहां से इसे hold down मिल जाएगा किस तरहां देते हैं हमने पहले इडियो पर कई वीडियो बने है आप उसे देख सकते हैं यह से hold down मिल जाएगा और हमारी drive जो है परमानेंटली किसी भी एनों को यूज़ कर सकते हैं यह सा कुछ नहीं है यह तो हमारे जस्ट अब स्टार्टर बना है आप इससे सीमेंस drive के connection पर यादा नहीं जाते हुए हम इसके कौन से आप अबया है यह सम्ड के और जोटय होते हैं जीसे कि ऊसमें की intelligence के वायर होते हैं कि ध्याइशक करना होगे direct abang तो दो वायर को इससे बेख सचर्टर के ईनों से नहीं दे जाएए अम पर पुस जांपना है है यहां से हम 24 व्लत को लाकर इस एक नंबर में दे रेगे तो यहां पर भी हमने एक नंबर में दे आगे जैसे हमारा यहां रिले operate होगा रिले operate होने के बाद जैसे कि हम जानते एक के supply तीन से निकलेगी तो रिले यहां से operate होकर D1C में चला जाएगा और हमारे drive को जो run command के wire वर शॉट हो जाएगे तो हमारी drive स्टार्ट हो जाएगी तो इस तरह हम Siemens drive को run करवाएगे वेश्चित तो Siemens drive के connection पर विडियो वना चुके है बड़ इसमें कौन कौन से connection करना होगा जस्ट और विव के लिए देख लेते है Siemens drive में 10 volt, A, L1 और 0 volt यह विजवली देखा जाएगे तो तीनों potentiometer के लिए टर्मिनल होते है इसना आप potentiometer का plus देदीजिए यहाँ पर negative देदीजिए और यहाँ पर output potentiometer का connect होगा जो कि आप potentiometer पर चेक कर सकते है और यहाँ रन कमांड बायर तो हमने रिले से शॉट करी दियता हमारे रिले स्टार्ट हो जाएगा इसकर आप यहाँ मिटसुबिशी ट्राव में S1, S2, S3 शॉट करते है उसी तरह आप यहाँ पर हमें D1C और 0V को शॉट करना होगा वैसे तो यह इतना important नहीं है बर जस्ट हमने बता रहे थे स्टार्ट का connection कर रहे थे और हमें S1, S3 को run भी इससे करवाना है इसलिए जस्ट हमने बता दिया इसका हम practically देख लेते है practically किस तरह connection किया है यह है और किस तरह यहां run करर दा चिरिक फिल्डर पर देख लेते हैं किस तरह ही हमारा S2mor schnell अभी काम कर रहा है CHINorse चिल्ड पर देख लेते हैं से हमारा स्टार का connection हो गया है booster connection उसी तरह किया जिस तरह आपनेmie द्रोइंग में समझाया था से छुस्त एक बार आएं ज द्राइब को ऑन करें से देखे जाए तो मने नीूट्र2 गो डारेक्ट इस रेले में दिया है जो कि दस नंबर में दिया है इसके दो नंबर और दस नंबर कोईल है हमने यहां से फेस इस एस एनसी से दिया जिस तरह आप मैं देते हैं इस एस एनों में दिया और इस एनों से यहां है दो नमबर में धेक है रिले की को इया यहां पर hold down हमने दे दिया है साथ नम्बर से तो यहां पर hold down दिया है उसके बाद दिखा जाए तो जैसे हम इसे प्रेस करें तो हमारा dual complete बन गया है और हमारी जो starter है वहाँ ओन हो जाएगा अफेंस हमने जो इससे ओन करने के लिए जैसे हमने दिखा था इसकी run कमांड के लिए हम इसे forward rotation करवाना थे 24 वोल्ट का जो टर्मिनल था यहां पर तो उस 24 वोल्ट को और इस देखा जाए तो D1 जो DL1 है उसे दो वायर को हमने इस रिले के एनो से गुजारे देट में इस रि विन्स हमारे drive run होगी तो विन्स से देख लेते हैं अभी किस तरह से होगी विसे हमने इसमें potentiometer का connection भी किया है देखा जाए तो 10 LAL1 और 0 वोल्ट में potentiometer का connection किया है विसे दमने इसके potentiometer का वीडियो बना दिया है कि potentiometer को run करने के लिए कौन सा parameter set करना हो यदि उस डायक् प्रेस करेगा हमारा relay hold होगा इसमे light भी on होगी जैसे relay hold होगा हमारे drive ने run करना चाहिए अभी इससे हम direct run करवा रहे है यह इससे potentiometer से connection करना है तो पहले हम इससे डायक्टर रन करवा लेता है जैसे हम इससे प्रेस करेगे हमारा relay operate हुआ, relay के operate होते ही हमारी drive on ही drive के on होते ही हमारी motor run करने लगी है तो फ्रेंसे इस तरह हम जो relay बनाया है जो circuit बनाया है इस तरह हम इस drive को on-off आसनी से कर सकते है वो जनरली field पे भी दिखा जाए तो इससी तरह का connection करते है किसी भी drive को run करने के लिए एक बाद फिर से देख लेते है फ्रेंसे जैसे हमने से on किया हमारी drive on हो गई है और हमारी drive run जो motor run हो रही है इस drive से तो फ्रेंसे यह तो हमने अभी fixed frequency पर run कर रहे है अब इस potentiometer का कुछ योजनी के से हम कितना भी कम जादा करे हमारी drive को इसका कोई effect नहीं होगा just about fixed frequency पर ही run करेगी तो फ्रे इसे just overview के लिए आपको बता देते हैं आप यदि इसे potentiometer से run करना चाहते हैं तो frequency selection mode 1000 number parameter में उसमें भी हमने 3 set करके रहा है यदि आप इसे potentiometer से run करना चाहते हैं इसके लिए 1000 parameter में जाके दो number set कर दी है उससे आपके speed जो है वो potentiometer से control होगी इस तरह आप किसी भी drive को field पे run कर सकते हैं इस तरह का starter बना के और जनरली इंडस्ट्री में इसी तरह के starter बनाये जाते हैं किसी भी drive को run करने के लिए just time में run command को इस relay के एनों से short करना होता है आपको आसनी से किसी भी drive को run कर सकते हैं तो friends I hope आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो कैसा लगा हो तो like का बटन जरूर प्रेस करें को friends हम आपके लिए से अच्छे च्छे वीडियो बनाते रहते हैं जिससे आपको knowledge मिलता रहे और friends इस topic से related जो भी आपके doubts से कमेंट से बॉक्स से मुझरूर पूछे हैं हम पूरी कोशिश करें कि उसके यवाप देसे करें आज के लिए इतना ही thanks friends